नमस्कार, आज एक पाकिस्तानी फिल्म की चर्चा, पाकिस्तानी फिल्म जंदिकी तमासा अभी यूटूब पर आई है, कल ही मुझे अपने मित्र दुश्यन्त से या जानकारी मिली, उन्होंने फेस्बूप पर डाला था, कि यह फिल्म यूटूब पर रिलीज कर दी गई है, हम चाहें तो इसे देख सकते हैं, मैं आपको बताओं कि समरंद खुशट की यह फिल्म 2019 में विविन्यम पुरसकारों से नवाजी जा चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में इसके रिलीज पर पावंदी लग गई, जबकि वहाँ के सेंसर बोर्ड, तीन-तीर सेंसर बोर्ड ने इसे मंजूरी लीथी रिलीज की, आप देख रहे हैं सिनेमा हॉल, अगर मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो आप कमिंट करें, लाइक करें, शेयर करें, और सब्सक्राइब करें तो बहुत ही अच्छा, साथ ही घंटी बजा दे, ताकि मेरे अपडेट आपको मिलते रहें, तो मैं बात कर रहा हूँ जिन्दगी तमाशा, जिन्दगी तमाशा का गीत है, जिसको लेकर ये सारी फिल्म बनी और जो थीम गीत है, जिन्दगी तमाशा बनी, दुनिया का हासा बनी, सचमुच, दुनिया के लिए ये अम्यूजमेंट की तरह पेश की गई है, और जिसकी वज़ह से, जिसकी वज़ह से मुहम्मद राहत खौजा के जिन्दगी में कुछ ऐसी घटनाए घटती हैं, और लगातार उनका बहिसकार होता है, कि वे परिशान हाल होते हैं, यह फिल्म पाकिस्तान में क्यों बैन की गई या क्यों इस पर पाबंदी लगी, पाबंदी भी सेंसर बोड के बाहर से लगी, मौल भी उने लगाई, उन्हें बात पसंद नहीं आई फिल्म के कंटेंट में, जो दो-चार ऐसे डायलोग हैं, जो उन्हें पसंद नहीं आए, और जिसकी वज़े से उन्होंने यह हंगामा किया, कि अगर यह फिल्म रिलीज की गई, तो वे सडकों पे उतर आएंगे, और कुछ भी कर सकते हैं, लिहाजा पाकिस्तान में फिल्म पर पाबंदी लगा दी गई, और फिल्म रिलीज नहीं हो पाई, दुशयन ने बताया था कि वे अपने फिल्म फेस्टिबल में इसको लाना चाहते थे, बाचित भी हो गई थी समरंद खुसट से, लेकिन अगेन वो अंग्रेजों की द्वरा खिची की जो एक रेखा है, जिसके वज़े से बारत और पाकिस्तान बने, उसकी कई अर्चने है उन अर्चनों में से एक अर्चन की वज़े से दुशयन यह फिल्म नहीं दिखा सके, और यह फिल्म अब यूटूब पर आई है, जहां समरंद खुसट ने लग बग धाई मिनिट इस फिल्म के बारे में बताया है, क्यों ऐसा हुआ और अब कैसे वे दिल पर पत्थर रखक इस फिल्म को यूटूब पर रिलीज कर रहा है, हाँ, अगर आप उनकी मदद करना चाहते हैं, तो भीमियों पर जाकर कर देख सकते हैं इस फिल्म को, वहाँ वीडियो ऑन डिमांड पर यह फिल्म उपलब्द है, जहां आप अपने मर्जी से कुछ पैसे भी दे सकते हैं, बात करूं मैं जिन्देगी तमाशा की, मैं देख रहा हूँ कि पिछले कुछ समय से ज्वाइलेंड आई अभी, हमने देखा, सायम सादिक ने उसका निर्देशन किया था, यहां पे सायम सादिक इस फिल्म के टीम बी के डिरेक्टर हैं, और उनका सहयोग रहा है इस फिल्म फिल्में बना रही है, मुहम्मद रहात खौजा, एक प्रोपर्टी डीलर है, सामान्य आदमी है, मद्धिवरगिये अन्यम्न मद्धिवरगिये परिवार है, परिवार में बीठिया हैं, पत्नी को फालिज मार गया है, और वह बिस्तर पर पड़ी हुई है, रहात खौजा स नात सुनाते हैं, और इसके लिए बहुत मशूर है, महले में उनकी चर्चा है, और उन्हें बुलाया जाता है, सम्मान की दिश्ट्री से देखा भी जाता है, फिल्म के बीच में एक शादी होती है, एक दोस्त के बेटे की शादी है, वहां जाते हैं, बेटे के लिए कवित पढ़ते हैं और वहाँ दोस्तों की महफिल में फरमाईस होती हो यह बात चलती है कि बच्पन में इसको डांस करने का शौक था लेकिन इसके वालिद ने इसकी परमीशन नहीं दी फिर भी यह चोरी छिपे डांस करता था और वह दोस्त उनसे फरमाईस करता है तुम डांस करो और दिखाओ हमें सुरू में तो वह नानुकुर करते हैं लेकिन बाद में राजी होते हैं एक गाना बसता है लेकिन वह गाना उन्हें पसंद नहीं है और फिर जिस गाने पे जिस फिल्मी गाने पे वह डांस करते हैं वह गाना यही है जिन्देगी तमाशा बनी दुनिया क लेकिन उस डांस में उसमें जो involvement है मुहमद राहत ख्वाजा का उससे ऐसा feel बिलकुल नहीं होता है और कहीं भी यह बहुंटा परदर्शन नहीं है इस तरीकिये से बात आती है लेकिन एक युवक वहाँ वो वीडियो बना रहा है और वो वीडियो वाइरल हो जाता है वाइरल हो जाती है अपने खाविन से वह कहती है बात दोनों बात करते हैं पूछते हैं ख्वाजा जाप से कैसा क्यों हुआ वे उसे बहुत मामली तोर पर लेते हैं कहते हैं कि मैंने तो दोस्त की शादी में डांस किया था किसी ने वीडियो बनाया डाल दिया इसमें कौन सी इसाथ नहीं मानते हैं या ऐसा नहीं मानते कि रसूल के खिलाब उन्होंने कुछ कर दिया है। के बाद एक function में जब वह नात सुनाने के लिए जाते हैं तो वहां कोई उन्हें इंटरी तक नहीं देता है बीच में एक percent आया है जब उनके दामाद कोशिस करते हैं कि एक मौलवी को बुलाके ले आते हैं काजी को बुलाके ले आते हैं और कहते हैं तुम माफी नामा पढ़ दो, कहे दो कि मुझसे ये गलती हो गई है, कभीरा गलती हो गई है, तुम पढ़ दोगे, लोग माफ कर देंगे, वहाँ वे पढ़ते भी हैं, लेकिन जिस जंक से काजी उन पर हावी होता है और बताता है कि नहीं तुम फलिस्टीन के फेवर में भी बोलो, अमेरिका के खिला वे नाराज हो जाते हैं और वे काजी पर बोलते हैं, उस पर त्रहमत लगाते हैं, कि तुम जो अपने मदर से में बच्चा वाजी करते हो और तुम जो चंदे के पैसे से अपना मकान ख़ड़ा करते हो वो क्या है वी वाजिब बात है, दोनों वे बग्जग होती है, यहां से बिकरता चला जाता है और काजी ने वो साजिस किया जिसे वो ना गा सके और यही फिल्म का क्लाइमेक्स है जिस दुक में जिस पीरा में उनकी बीबी की डिथ हो जाती है बेटी फिर भी माफ नहीं करती है बेटी को लगता है कि उसके अबबा को ये काम नहीं करना चाहिए था समाज में उनकी एक खास इजज़त थी उस इज़त को उन्होंने गवा दिया है उस डांस करने से एक मामली से डांस से जो मौल्मियों को बुरी लगी पाकिस्तान में बात वो यही बच्चा बाजी वाली बात बुरी लगी है और ये बात बुरी लगी है कि काजियों पर क्यों इलजाम लगाया उसने और इन दो पंक्तियों की वज़े से ये फिल्म पाकिस्तान में रिलीज नहीं हो पाई तो लगबाई एक ही हालत है भारत हो या पाकिस्तान दोनों जगर समाज में ऐसे तत्व मवजूद हैं जो धर्म, मजहब और दूसरे सामदाइक मामलों की वज़े से फिल्मों पर आपत्ति उठाते हैं और अव्यव्यक्ति की आजादी को रोकते हैं इस फिल्म को आप जरूर देखिए अपनी नेजर से देखिए हाँ, फिल्म में एक खोट मुझे नेजर आया महमद रहाद खौजा को जब एक समलेंगिक गतिविदी के पता चलता है तो वे उसकी शिकायत करते हैं पुलिस में मुझे लिए लगता है कि यह उनके लिए जरूरी था और फिल्म के प्रसंग में इसका लाना जरूरी था लेकिन हो सकता है या उनके विक्तित का अंतर भी रोध हो जिसको निर्देशक सामने लाना चाहते हो आप बताएं फिल्म देखने के बाद यहाँ दर्ज करें कि आपको फिल्म कैसे लगी शुक्रिया, महरवानी, धन्यवाद, देखते रहें सिनेमा होल